नमस्ते छात्रों, आज हम कक्षा सातवीं की जो किताब है वसंत भाग दो, इस किताब में लेसन नंबर नाइन यानी कि पार्ट नौ जो है चिड़िया की बच्ची, इस पाठ का आज हम अध्ययन करने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने इस पाठ के कुछ हिस्से का अध्ययन किया है। आज हम इस पाठ के अगले हिस्से का अध्ययन करने वाले हैं। तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि चिड़िया की बच्ची यह पाठ लेखक जैनेन्द्र कुमार इन्होंने लिखा है और चिड़िया की बच्ची इस पाठ के द्वारा लेखक जैनेन्द्र कुमार इन्होंने पंछियों के बारे में जानकारी देने की कोशिश की है। और जैनेन्द्र कुमार ने लिखा हुआ चिड़िया की बच्ची यह पाठ एक कहानी है और इस कहानी में माधवदास एक कैरेक्टर है। तो माधवदास का बहुत बड़ा मकान यानी कि उनकी कोठी, उनके सामने या उस कोठी के सामने बहुत बड़ा बगीचा, उस बगीचा में एक चिड़िया की या एक चिड़िया वहाँ आकर बैठ जाती है। और जब ये माधवदास देखते हैं तो माधवदास को वो चिड़िया बहुत ही अच्छी लगती है, सुंदर लगती है और इसीलिए माधवदास वो चिड़िया को वो बगीचा में रहने के लिए कहते हैं और उनके बीच कई बातें भी होती है। तो यहाँ तक हम आए थे, आगे हमें देखना है। तो माधवदास फिर चिड़िया को कहते हैं और उसे बताना चाहते हैं कि मेरी भोली चिड़िया, यानी कि वो चिड़िया को कहते हैं, क्या कहते हैं कि मेरी भोली चिड़िया तुम्हें देखकर मेरा चित्त प्रफुल्लित हुआ है। प्रफुल्लित हुआ है मतलब प्रसन्न हुआ है, प्रफुल्लित हुआ है, प्रसन्न हुआ है, चित्त और हृदय, यानी कि वो चिड़िया को कहते हैं कि तुम्हें देखकर मेरा हृदय प्रसन्न हुआ है, मुझे बहुत खुशी हुई है और मेरा महल भी सूना है, वहाँ कोई भी चहचहाता नहीं है, कोई भी उड़ता नहीं है, किसी की आवाज़ नहीं आती और यदि तुम यहाँ रहोगी तो तुम्हारी आवाज़ मुझे सुनाई देगी और तुम्हें देखकर मेरी रागिनियों का जी बहलाएगा।
ओके, ऐसे वो माधवदास चिड़िया को कहते हैं और वो कहते हैं कि तुम्हें कैसी प्यारी चिड़िया हो, यहाँ यहाँ ही तुम क्यों न रह रहती, यानी कि वो उसे बगीचा में रहने के लिए कहते हैं। तो इस पर चिड़िया उन्हें जवाब देती है। क्या जवाब देती है कि मैं माँ के पास जा रही हूँ। तो वो छोटी चिड़िया है, ओके, और वो अभी उड़ती है, अभी उसने उड़ना सीखा है और उड़ते उड़ते वो यहाँ तक आई है और वो थक गई है और इसीलिए वो क्या करती है, गुलाब की टहनी पर वहाँ बैठ जाती है। जैसे मैं आपको चित्र दिखाता हूँ, ओके, ये आपको छोटी सी चिड़िया दिखाई दे रही होगी, ओके। तो इसी प्रकार है ना, उसकी छोटी चोंच है, उसकी गर्दन, उसके पंख, हाँ, तो ये छोटी सी जैसी चिड़िया है, उसी प्रकार वो छोटी सी चिड़िया माधवदास के बगीचे में उड़ती हुई आई है। और वो जो बगीचा है वो कहाँ है, तो माधवदास के जो बड़ा मकान है, ये जो आपको बहुत बड़ा मकान दिख रहा है, हाँ, उसके घर के सामने, उस कोठी के सामने पानी के फव्वारे हैं, जैसे यहाँ आपको फव्वारे दिखाई दे रहे हैं। और ये जो कैसा बगीचा है, बहुत बड़ा बगीचा है। तो इसी प्रकार वो चिड़िया उस बगीचा में आई है और माधवदास उसे बगीचा में रहने के लिए कह रहे, लेकिन चिड़िया माधवदास को कहती है कि मुझे घर वापस जाना है, मुझे मेरे माँ के पास जाना है, क्योंकि अभी सूरज की धूप खाने और हवा खाने के लिए मैं बाहर आई थी। हाँ, आप मुझे क्या करना पड़ेगा, फिर वापस जाना पड़ेगा। सूरज की धूप खाने और हवा से खेलने और फूलों से बातें करने में जरा घर से बाहर आई थी। आप साँझ हो गई है, शाम हो गई है और मुझे घर वापस जाना चाहिए, मेरे बहन के पास, मेरे भाई के पास। हम्म, अभी मैं क्या करती हूँ, चलती हूँ, आप सोच न करे। ऐसी चिड़िया हाँ किसे कहती है, माधवदास से कहती है। तो फिर माधवदास चिड़िया को कहते हैं, क्या कहते हैं कि प्यारी चिड़िया पगली मत बनो। वो कहते हैं कि तुम प्यारी चिड़िया हो, कितनी अच्छी चिड़िया हो, तुम पगली मत बनो, पागलपन से मत करो, ऐसे वो उसे कहते हैं। और वो अपने बातों में उसे उलझाए रखना चाहते हैं। हाँ, माधवदास चाहते हैं कि यदि शाम हो गई, हाँ, रात हो गई, अंधेरा हो गया तो चिड़िया नहीं जा सकेगी, और इसीलिए वो अपने बातों में उसे क्या करते हैं, उलझाए रखते हैं।
और वो कहते हैं कि देखो तुम्हारे चारों तरफ कैसी बहार है, है ना, यानी कि फूल, फूलों की क्यारी है, फूल ही फूल है, पेड़ है, पौधे है, यानी कि तुम्हारी चारों तरफ बहार है। देखो वो पानी खेल रहा है, है ना, वो पानी फव्वारे के कैसा है, खेलता नजर आ रहा है। उधर गुलाब हंस रहा है, भीतर महल में चलो, हाँ आपको नई नई चीज़ें मैं दिखाता हूँ, ऐसे माधवदास चिड़िया को कहते हैं। और वो कहते हैं जाने क्या का न पाओगी, मेरा दिल वीरान है। मेरा दिल कैसा है? वीरान है, उदास है, क्योंकि मेरे पास चहकने वाला कोई नहीं है। वहाँ कब हंसे सुनने को मिलती है, है ना, मेरी जो हंसी है वह कब मिलती है? मेरे पास बहुत सा सोना है, पैसा है, मोती है, धन है, दौलत है, हाँ, और मैं तुम्हारे लिए सोने का एक बहुत बड़ा घर भी बना सकता हूँ, और उस सोने के घर में तुम क्या कर सकती हो, रह भी सकती हो। मोतियों की झालर उसमें लटकेगी और तुम मुझे खुश रखना। मैं तुम्हारे लिए ये सब करूँगा और तुम क्या करती रहो, मुझे खुश रखती रहो। और तुम्हें क्या चाहिए, हाँ, सोने जैसा मकान मिलेगा, घर मिलेगा, मोती की झालर मिलेगी, खाने के लिए सब कुछ मिलेगा, और तुम्हें क्या चाहिए? तो तुम यहाँ रहना पसंद करो। माँ के पास क्या है, माँ के पास बताओ क्या है? तुम यहाँ, यहाँ रहकर सुखी रहोगी। मेरी बोली गुड़िया, मेरी बोली चिड़िया। ऐसे माधवदास किसे कहते हैं? तो अपनी प्यारी चिड़िया को कहते हैं, उस प्यारी चिड़िया को कहते हैं। माधवदास कहने के बाद चिड़िया इन बातों से बहुत ही क्या हो जाती है, डर जाती है। और वो डरने के कारण वो फिर कहने लगती है, वो बोलती है, क्या बोलती है कि मैं भटक कर तनिक आराम के लिए इस डाली पर बैठ गई थी। मैं भटक रही थी, उड़ रही थी, इधर से उधर जा रही थी और थक गई थी, और इसीलिए थोड़ी सांस लेने के लिए मैं तनिक से, ओके, जरा देर, तनिक से मतलब जरा देर के लिए मैं इस डाली पर बैठी थी। अब भूल कर भी ऐसी गलती नहीं करूँगी, नहीं होने दूंगी। और मैं अभी यहाँ से क्या करना चाहती हूँ, उड़ना चाहती हूँ और उड़ी जा रही हूँ। ऐसे वो माधवदास को कहती है। तुम्हारी बातें मेरी समझ में नहीं आती है, तुम क्या कह रहे हो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। मेरी माँ के घोंसले के बाहर बहुतेरी सुनहरी धूप है। बहुतेरी मतलब बहुत, सुनहरी धूप मतलब पीली पीली धूप होती है, उसे सुनहरी धूप कहते हैं। तो मेरे माँ के घर के बाहर, घोंसले के बाहर बहुत सुनहरी धूप है, पीली पीली धूप है। मुझे और क्या चाहिए, मुझे और क्या करना है? दो दाने माँ ला देती है, मैं खाती हूँ, और जब मैं पैर, मैं पर खोलने बाहर जाती हूँ तो माँ मेरी बाट देखती रहती है। बाट देखती मतलब इंतज़ार करती है, बाट देखती है मतलब इंतज़ार करती है, राह देखती है। और मुझे तुम और कुछ मत समझो, मैं अपनी माँ की की हूँ, यानी कि मैं माँ की हूँ, मैं अपनी माँ की सुनूंगी। मैं अपने, मेरे जो बहन है, भाई है, उसके पास जाना चाहती हूँ। ऐसी चिड़िया किसे कहती है? तो माधवदास जी के कहती है। फिर माधवदास जी चिड़िया को कहते हैं, क्या कहते हैं कि भोली चिड़िया तुम कहाँ रहती हो, तुम मुझे नहीं जानती। भोली चिड़िया तुम कहाँ रहती हो, तुम मुझे नहीं जानती हो। चिड़िया फिर माधवदास से कहती है, क्या कहती है कि मैं माँ को जानती हूँ, मैं तुम्हें नहीं जानती हूँ। मैं अपने भाई को जानती हूँ, मैं अपने बहन को जानती हूँ, मैं सूरज को और उसके धूप को जानती हूँ, मैं अपने घास से जानती हूँ, पानी को जानती हूँ, फूलों को जानती हूँ। महामान्य तुम कौन हो, मैं तुम्हें नहीं जानती हूँ। तो इससे चिड़िया क्या बताना चाहती है कि मुझे स्वतंत्रता से उड़ना है, मुझे पानी हो, घास हो, धूप हो, उसका आनंद लेना है। यदि तुम मुझे बंदी बनाओगे तो मैं इसका आनंद कैसे ले सकती हूँ? इसीलिए मैं इन चीज़ों को जानती हूँ, तुम्हें नहीं जानती हूँ। फिर माधव माधवदास चिड़िया को कहते हैं, क्या कहते हैं कि तुम भोली चिड़िया, तुमने मुझे नहीं जाना, तब तुमने कुछ नहीं जाना। यानी माधवदास अहंकार से कहते हैं कि भोली चिड़िया हो तुम, तुमने मुझे नहीं पहचाना, तो अब तुमने कुछ भी नहीं जाना है। मैं ही हूँ तो सेठ माधवदास। तो मैं कौन हूँ? सेठ माधवदास हूँ। मेरे पास क्या नहीं है, जो मांगोगे मैं वही दे सकता हूँ। यानी कि जो तुम्हें चाहिए वो सब कुछ मैं तुम्हें दे सकता हूँ। इस पर चिड़िया माधवदास जी क्यों कहती है, क्या कहती है कि पर मेरी तो छोटी सी जात है, आपके पास सब कुछ है, तब मुझे जाने दीजिए। मैं तो छोटी हूँ, मेरी जात भी छोटी है, आपके पास सब कुछ है, फिर मुझे क्यों रुकवा रहे हो, मुझे क्यों रहने के लिए कह रहे हो, तो मुझे जाने दो। ऐसे चिड़िया किसे कहती है? माधवदास जी को कहती है।
माधवदास फिर चिड़िया को समझाना चाहते और वो चिड़िया को कहते हैं, चिड़िया तू निरी अनजान है। चिड़िया तू कैसी है? निरी अनजान है। निरी मतलब कैसी है? बिल्कुल ना समझ है। निरी अनजान है मतलब बिल्कुल ना समझ है, ऐसे वो कहती है। मुझे खुश करोगी तो तुझे मालामाल कर सकता हूँ, ऐसे कौन? माधवदास चिड़िया को कहते हैं। तो कभी ऐसा होता है कि हम पंछियों को क्या कर सकते हैं? बंदी बना सकते हैं। हाँ, यदि वो हमारे लिए कुछ करता है तो हम उसे मालामाल कर सकते हैं। यानी कि हम इंसान को कहते हैं एक दूसरे को, लेकिन हम पंछियों को, पशुओं को बंदी बनाकर नहीं रह सकते, क्योंकि आज़ादी से उड़ना उनका काम होता है, इधर से उधर जाना उनका काम होता है। और इसीलिए चिड़िया भी उन्हें कहती है कि मुझे बंदी मत बनाओ। और चिड़िया कहती है कि तुम सेठ हो, मैं नहीं जानती सेठ क्या होता है, पर सेठ कोई बड़ा या बड़ी बात होती होगी, मैं अनसमझ हूँ, मुझे कोई समझता नहीं है। ओके, और मेरी माँ जो है वो मुझे बहुत प्यार करती है, वो मेरी माँ मेरी राह देखती होगी, इंतज़ार करती होगी, मैं मालामाल होकर क्या करूँगी, मुझे मालामाल नहीं होना है, मैं ये सब कुछ नहीं जानती। मालामाल क्या होता है, हाँ? और आप मालामाल कैसे करोगे, हाँ? ये मुझे नहीं चाहिए। मालामाल मतलब बहुत धन दौलत वाला, यानी कि चिड़िया कहती है कि मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए, क्या मुझे वो तुम्हारा मालामाल होना नहीं चाहिए। तो वो आगे भी कहती है कि सेठ, अरे चिड़िया तुझे बुद्धि नहीं है, है ना। तो सेठ क्या कहते हैं कि अरे चिड़िया तुझे बुद्धि नहीं है, तू सोना नहीं जानती सोना। तो सेठ माधोदास कहते कि तुम्हें सोना मालूम नहीं है, सोना कितना महंगा होता है। आज भी हम देखते हैं कि जब हम सोना खरीदने के लिए चले जाते हैं तो वो बहुत ही महंगा होता है। तो वो कहती है, सेठ कहते हैं चिड़िया को, तो तुम सोना नहीं जानती हो, सोना कितना महंगा होता है, उसी की जगत को तृष्णा होती है। उसी की जगत को क्या होती है? तृष्णा होती है। तृष्णा मतलब इच्छा होती है, यानी कि इस विश्व में, इस संसार में रहने वाले सभी लोग सोना प्राप्त करना चाहते हैं। गहने, है ना, सोना मतलब गहने जो होते हैं जिससे बनते हैं उसे सोना कहते हैं। यानी कि सभी लोग ये प्राप्त करना चाहते हैं, लेकिन तुम हो कि वो तुम्हें सोना मालूम नहीं है।
फिर वो कहते कि वह सोना मेरे पास ढेर का ढेर है, यानी कि मेरे पास सोना है, बहुत है। तेरा घर समूचा सोने का होगा, यानी कि तुम्हारा घर कैसा होगा? सोने का होगा। ऐसा पिंजरा बनाऊंगा कि कहीं दुनिया में न होगा और तुम उस पिंजरे में, सोने के पिंजरे में रहोगी। ऐसा कि तू देखती ही रह जाएगी। तू उसके भीतर थिरक पुदक कर मुझे खुश करोगी। तेरा भाग्य खुल जाएगा। तेरे पानी पीने की कटोरी भी सोने की ही होगी। ऐसे सेठ चिड़िया को बताते। इस पर चिड़िया सेठ माधवदास को कहना चाहती है। क्या कहती है कि वह सोना क्या चीज़ होती है, यानी कि उसे सोना मालूम नहीं है। तो वो माधवदास जी पूछती है कि वह सोना क्या चीज़ होती है? तो सेठ उस पर बताना चाहते हैं। क्या बताते हैं? तू क्या जानेगी, तू चिड़िया जो है, यानी कि आप हमें मालूम है कि सोना गहने ये पशु पंछी कोई भी नहीं जानते, सिर्फ इंसान ही उसे पहचानता है। क्यों? क्योंकि इंसान को दिमाग होता है और इंसान ने ही उसे निर्माण किया है। और इसीलिए सेठ माधवदास चिड़िया को कहते हैं, तू क्या जानेगी, तू चिड़िया जो है, सोने का मूल्य सीखने के लिए तुझे बहुत सीखना है। बस यह जान ले कि सेठ माधवदास तुझसे बात कर रहा है, जिससे मैं बात तक नहीं कर लेता, लेकिन तुम्हारी किस्मत है कि सेठ माधवदास तुम्हारे साथ बातचीत कर रहा है, तुम्हारे साथ बातें कर रहा है। तू अभी जग का हाल नहीं जानती, इस विश्व का हाल नहीं जानती, तुम्हें कुछ भी मालूम नहीं है। मेरी कोटियों पर कोटियां है, यानी कि मेरे मकान पर मकान है, बहुत सारे मकान है, बगीचों पर बगीचे है, यानी कि उन कोटियों के सामने कई बगीचे भी है, ऐसे सेठ माधवदास कहते हैं। ओके, तो आज के SESSION में हम इतना ही देखेंगे। अगले लाइव SESSION में अगले हिस्से के बारे में डिस्कशन करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। आपको कोई आशंका हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हो।